तो हेलो गाइस कैसे हैं आप सब लोग देभुमिस्केल इंडिया सेंटर में बहुत-बहुत स्वागत है जो आज की मैं वीडियो लाया हूँ वह आप ओल लेडी थमनेल में देख चुके होंगे कि हम एस्टीबी पंप को आटो कड बनाएंगे ठीक है और जो आपके सामने हमें रिजल्ट है वो पूरा दिखाएंगे प्रेसर बहुत शांदार आता है और आप अपने पंप को आप आटो कड बना सकते हैं हर कोई वाशिंग वाला अब अपने एस्टीबी पंप को आटो कड बना सकता है पानी की बहुत अच्छी बच्चत होती है ठीक है और प्रेसर पूरा आपको बराबर आएगा जितना अभी लेते हो तो अभी मैं आपको दिखा देता हूं कि इसको करना कितना असान तो गाइस सबसे पहले हमें गन लेनी होगी जो भी यह नॉर्मल गन है यह आप को Amazon में मिल जाएगी बहुत असानी से ठीक है और ऐसा ही आपको पाइप लेना होगा और मैं आपको पुरा सिस्टम समझा देता हूं तो मैंने क्या किया हुआ है दो पाइप के दो छोर होते हैं मैंने उसमें एक यह कट लगाया हुआ है ठीक है यह पुराने पाइप का पड और जुगार किया है इसका जो होल होता है अंदर का आप देखेंगे वह बहुत छोटा होता है और हमने इसका होल जो है बहुत बढ़ा किया है अब देड़ यह दो एमेम की जो ड्रिल की बीड आती है आप वह यूज करके इसके घर में भी बढ़ा कर सकते हैं ठीक है यह भी पाइप है और एक जो हमारा गन वाला है वह हमने यह वाला लिया है और दूसरा जो हमारा दूसरा वाला उसमें यह लगा लगा है ठीक है जो नॉर्मल वाला जिसको बोलते हैं तो जिस जब हमें चलाना होता है तो इसको इधर को कर लेते हैं और इसको चालू कर देते हैं ठ जो आपके नौर्मल स्टीवी पम में प्रेसर के लिए लगा रहता है पाइप के साथ ठीक है यहां का सिस्टम तो यह रहेगा खाली चेंजिस कहांगे खाली गन में चेंजिस होंगे कर दो आपने सब्सक्राइब है तो यह देख यह देखेगा अगल कर सकते हैं अगर कुछ मुझे कॉल कर सकते हैं तो अभी जो है है आगे हम सोचेंगे फ्यूचर में इसका प्राइस क्या रखा जाए तो अभी मैं आपको इसका प्रेसर भी दिखा देता हूं और आपको कुछ भी जानकारी चीहोंगी तो डिस्प्ले में मेरा नमबर चला है आप मुझे इसमें एस सकते हैं लो moo चुशना आप प्रेसर से दोख सकते हैं और इसको दिखा करेता हुआ इसके रीयोश करूइस को आप देखा दिखा के हैं आपको इसको ऑपोश्टाउन की आव क्योंकि हमारी जो मोटर वो टू एच्पी की है और इसमें मोटर अगर चेंज़ेस कर देंगे थ्री एच्पी की तो इसका प्रेशा और डबल हो जाएगा तो आप यह देख सकते हैं इसकी वीडियो में प्रेशर बहुत अच्छा है बहुत प्रेशर वाला है यह देखिएगा बहुत अच्छा प्रेशर निकल ला है यह देखिए और हम इसको छोड़ देंगे तो देखिएगा नॉर्मल रहेगा थोड़े यह देखिएगा आप चला यह देखिएगा यह देखिए प्रेशर कि कुछ इस तरीके से हम लोग ने आप लोगे लिए वीडियो बनाया था ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि क्या अभी लड़का इसी सही दो रहा है और आज ही हमने इसमें एक्सपेरिमेंट किया बहुत आसानी से मैंने घर बैठे कर लिया मैं कोई कार वासिंग के मामले में इतना टेक्निकल नहीं था बाट मैंने एक हमारे साथ में एक सब्सक्राइबर है यूटूब के जो हमारे लोकल में रहते हैं उन्होंने थोड़ा गाइट करा और उनके साथ मिलके हमने इसको बनाया तो आज ही मैंने आप लोगे लिए पहली वीडियो डाल दिये और इसमें तो चोटे मोटे चेंज़ें वह हम करने वाले हैं एक तो हमें मोटर चेंज करनी है अगर हमें इसी मोटर से प्रेसर चाहिए तो बहुत अच्छा प्रेसर आने वाला है और यह मैं आपको एक दो जोगों और भी ट्राइव करके दिखाऊंगा जहां पर 3HP लगी वी है मैं उनके वहां भी आपको यह ट्राइ करके दिखाऊंगा इस गन का रिजल्ट ठीक है क्योंकि मैं इसलिए नहीं दिखा पा रहा हूं मेरे यहां टू एस्पी की मोटर है और मैं आपको इसका रिजल्ट थ्री एस्पी में दिखाऊंगा हो सकता है आज की पहली वीडियो में आप आप लोगो सजेस्ट करूंगा आगे और कैसे बनता है यह मैं आपको बिल्कुल फिरी आफ बताने वाला हूं और अगर आपको किसी को हमसे बनावा लेना है तो हम लोग ट्राइब करेंगे इसमें जो कुछ चेंजेस होने हैं वह कुछ लैथ वाले हैं उनसे चेंजेस होते हैं ठीक है हम पहले पता करेंगे कि अगर वाले वह में बना के दे दें तो हम आपको यह बहुत कम कौश्ट में दे देंगे आप अपने वासिंग चेंटर में स्टीपी पंप में यह लगा के और आटोकट मशीन द्वारा यूस कर सकते हैं यह नई टेक्नोलोजी है ठीक है अभी तक हम लोग जो दोते थे स्टीपी पंप से वह वैसा पानी यूज करते थे उसमें बहुत प्रेसर भी आता था और पानी वेस्टेज बहुत होता था तो यह गन वाला मुझे अच्छा लगा इसमें चेंजेस करने के मूर्ट भी है पतला भी आता है और इसके आगे आ